सब्सक्राइब करें डी क्रिकेट चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि क्रिकेट से जुड़ी हर ख़बर पहुँचे आपके पास सबसे पहले हेलो फ्रेंड्स डिजायर क्रिकेट में आप सभी का स्वागत है IPL का इंतिजार करें फैंस के लिए आई है सबसे बड़ी खुश कबरी BCCI ने IPL के शेड्योल को दो दिनों के लिए बढ़ाया अब IPL 2020 53 दिनों का होगा और टाइमिंग में हुआ है सबसे बड़ा फेर बदल जानिये इस वेडियो में सब कुछ जी हां IPL 2020 का आगाज होने जा रहा है IPL के सभी मुकाबले UAE में खेले जाएंगे BCCI की गवर्णिंग काउंसिल ने मिटिंग में इंडियन प्रीमियर लीग को 19 सितंबर से 10 नवंबर तक कराने का फैसला किया है BCCI की सीनियर अधिकारी ने बताया कि टूनामेंट में रवी वार को दो-दो मैच होंगे शाम वाला मैच पुराने शेड्यूल से आधा घटा पहले यानि कि साढ़े साथ बज़े से शुरू होगा साथ ही चाइनिज मुबाइल कमपनी वीवो टाइटिल स्पॉंसर बनी रहेगी आईपेल के सीजन में एक टीम से मात्र 24 खिलारी ही जा पाएंगे और चोटिल होने पर ही दूसरे खिलारीों को बुलाया जाएगा आईपेल की सभी टीमें 26 अगस्त के बाद UAE के लिए रवाना होगी और फैंस की एंट्री पर BCCI के अधिकारी ने बताया कि ये बहुत अच्छा होगा कि टूनामेंट में कुछ दर्शकों को अनुवती मिल सके हाला कि इस पर BCCI UAE के क्रिकेट बोर्ट से बात कर रही है और शायद कुछ लोगों को जाने की अनुवती भी मिल जाए तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो गृप्या इस वीडियो को लाइक करें शेर करें और कमेंट के माध्यम से अपनी राय दे और हाँ डी क्रिकेट को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद